22 जनवरी को अयोध्या धाम के अपने नए मंदिर में रामलला विराजेंगे और जांजगीर चांपा जिले में शहर सहित गांव-गांव में अयोध्या से आए अक्षत का वितरण किया जा रहा है, तो दूसरी ओर घर-घर में दिवाली मनाने की तैयारी हो रही है। दिवाली के दो माह बाद कुम्हारों ने भी उत्साह के साथ दिए बनाने शुरू किए हैं। इस दिन दिवाली की तरह लोगों के घरों में दिए जलाए जाएंगे, आतिशबाजी भी होगी। कुम्हार अपने पारंपरिक चाक से गालीन दिया बनाने में जुट गए हैं। हालांकि कुम्हारों के पास ऑर्डर तो नहीं आया है, परंतु इस आशा और विश्वास के साथ दिया बना रहे हैं ताकि लोग 22 जनवरी को इसकी बिक्री हो सके। भगवान राम के प्राण प्रतिष्ठा को लेकर रोज हर गांव मोहल्ले में अक्षत कलश यात्रा निकाली जा रही है ताकि 22 जनवरी के दिन को यादगार बनाया जा सके। हर वर्ग अपने साज सजा से लेकर नए तरीके से तैयारी कर रहे हैं। 16 से 22 जनवरी तक अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा समारोह चलेगा। उसी तर्ज पर लोग भी इस खुशियों के पल शामिल होंगे। जिस तरह अयोध्या में दीपक जलाया जाएगा, उसी तरह सनातनी लोग अपने घरों में दिए जलाएंगे। इसी आशा और विश्वास के साथ कुम्हार भी दिए बनाने में जुट गए हैं, क्योंकि अचानक से मांग आने पर दिए तैयार नहीं हो पाएंगे। ऐसे में पहले से ही दिए तैयार करने में जुट गए हैं। मिट्टी की कलाकृति जैसे दिए, मटके, गमला, सुहारी सहित अनेक प्रकार के मिट्टी के सामग्री बनाने वाले सुरेंद्र कुमार ने बताया कि अभी मिट्टी के दिए बनाने के लिए कोई ऑर्डर नहीं आया है, फिर भी जिस तरह से क्षेत्र में माहौल चल रहा है उसके हिसाब से दिए बनाने का काम शुरू किया जाएगा। उन्होंने बताया कि अभी बारह माह से सीजन में चलने वाले गमला, काले रंग की हांडी, मटकी, कुहाड़ी, ढक्कन, गिलास, जग, पानी बॉटल आदि बना रहे हैं। ऐसे ही तमाम खबरों को देखने के लिए बने रहें India News पर।